So guys Realme UI 6.0, Android 15 या फिर ColorOS 15 की बहुत सारी APKs जो हैं वो निकल कर आ चुकी है साथ इसके बहुत सारे जो फीचर्स हैं वो भी आपर निकल कर आ गए हैं तो उन में से ही एक फीचर है Lock Screen Customization का तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसको अपने Android 14 के डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं क्या क्या आपको यहाँ पर न्यू फीचर देखने करें मिलते हैं यह सबी कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों साथ ही अभी बताऊंगा कि अगर आप इसको इंस्टॉल करते हैं और आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप कैसे इसको वापिस से अनिस्टॉल कर सकते हैं तो वीडियो काफ इंट्रेस्टिंग होने वाला है दोस्तों तो वीडियो को कम्प्लीट देखेगा तो चलिए गाइस फटावट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो चलिए वाइस वीडियो को स्टार्ट कर ले तो और सबसे पहले यहां पर अभी जो Android 14 का Wallpaper section है वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो अभी आपको कुछ ऐसा Wallpaper section देखने के लिए मिलता है उपर recent album and workshop का option है नीचे इसके live wallpaper है और इसके बाद static wallpaper है static wallpapers आप देखेंगे तो ऐसे कुछ आपको wallpapers देखने के लिए मिलेंगे इसके साथ ही अगर यहां पर आप Android 14 में किसी particular image को wallpaper बनाना चाहते हैं तो image को खोलके हैं simply three dot पे click करते हैं set as wallpaper करते हैं तो आपको यहां पर केवल दो option देखने के मिलते हैं एक यहां पर आपको option देखने के मिलेगा zoom का and second यहां पर आपको scrolling जो है वो on या फिर off करने का option मिलेगा तो यह केवल दो option आपको यहां पर देखने के मिलते हैं अब बात करें दोस्तों Android 15 के wallpaper APK की तो वो मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ तो कुछ इस तरीके से आपको यहां पर wallpaper एप जो है वो देखने के मिलता है इसका APK एप इसको simply यहां पर install करना है तो install करने के लिए इस पर click करेंगे यहां पर आपको update का option देखने के मिलेगा क्योंकि यहां पर पहले से जो wallpaper है वो इसमें install होता है तो यहां पर simply इसको update कर लिजे अब यह APK कहां से मिलेगी क्या इसका password होगा यह सब मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूँ तो guys यहां पर मैंने इसको update कर लिया है अब अगर मैं आपको इसका जो wallpaper section है वो दिखा हूँ तो आप यहां पर देख सकते हैं कि उपर से यहां पर जो recent और यह सब options थे तीन वो यहां से हट चुके है simply अब यहां पर आपको live wallpaper और static wallpaper का option देखने के मिलता है wallpaper आपको यहां पर changes देखने के लिए अभी नहीं मिल रहे हैं तो android 15 जब आएगा officially तो maybe यहां पर आपको कुछ नए wallpapers जो है वो देखने के मिलेंगे अब इसके बाद अगर आप किसी image को जो है यहां पर wallpaper section में wallpaper लगाना चाहते हैं तो simply यहां पर भी आपको three dot पर click करना है set as wallpaper करना है lock screen, home screen या फिर lock screen and home screen दोनों का आपको यहां पर option देखने के मिलता है तो अभी के लिए मैं यहां पर इसको home screen पर click करता हूँ तो आप यहां पर देख सकते हैं कि अब यहां पर customization के काफी कुछ options देखने के मिल रहे हैं यह सभी options आपको Android 15 में Realme UI 6.0 में देखने के मिलेंगे तो सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं wallpaper scrolling का option जो है वो देखने के मिलता है इसके बाद आप यहां पर देखेंगे तो blur का option आपको देखने के मिल जाता है blur की यहां पर intensity आप decide नहीं कर सकते है blur करेंगे तो यहां पर automatically पूरा blur हो जाएगा इसके लावा आपको यहां पर wallpaper है अगर कोई और select करना है तो वो आप यहां से change कर सकते हैं इसके बाद आपको यहां पर color का भी option देखने के मिलता है color आप यहां से चाहें तो plus पे आप click करेंगे तो यहां पर आपको gradient and classic colors के options combinations देखने के मिल जाएंगे आप जो भी यहां पर चाहते हैं आप उसको यहां पर select कर सकते हैं इसके बाद आपको एक option देखने के मिलेगा match lock screen wallpaper तो जो भी lock screen का wallpaper है अगर आप उसको match करना चाहते हैं तो आप इसको click कर दीजिए simply आप यहां पर इसको match कर पाएंगे लेकिन मैं यहां पर अभी फिलहाल के लिए आपको यहां पर दूसरा जो एक wallpaper है वो देखने के लिए मिलता है यहां पर आप इसको pinch करके crop कर सकते हैं यहां से आप style जो है वो यहां पर select कर सकते हैं तो पहले मैं यहां पर wallpaper दूसरा जो है select कर लेता हूँ तो मैं यहां पर फिलहाल के लिए यहां पर यह wallpaper लेता हूँ अब यहाँ पर style में अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर blur का option देखने क्लिए मिलता है अब आप यहाँ पर देख सकते कि wallpaper जो है blur हो चुका है इसके लावा आपको यहाँ पर काफी कुछ जो styles हैं patterns हैं वो देखने क्लिए मिलते हैं जैसे narrow reddit आपको देखने क्लिए मि मिलेगा जो कि अभी work नहीं कर रहा है इसके बाद है आप यहाँ पर change करेंगे तो आपको यहाँ पर aod का option देखने के लिए मिलेगा जिसमें की classic and flux है flux में अभी अब यहाँ पर देखेंगे तो इसमें blank दिखा रहा है कुछ भी ऐसा wallpaper में दिखा नहीं रहा है तो अभी यह Android 15 की है तो officially अभी नहीं आया तो कुछ-कुछ problems आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल सकती हैं तो यह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि lock screen पर कुछ ऐसा आप customization कर सकते हैं अब अगर आप इसको simply apply करेंगे तो यह जो wallpaper है यहाँ पर apply हो जाएगा एक बार यह apply हो जाएगा त उसके बाद अगर lock screen पर आप आएंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैं एक बार lock करके आपको दिखाता हूँ तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि wallpaper जो है वो change हो चुका है तो दोस्तों बात करते हैं कि कैसे आप इसको अपने Android 14 के device में install कर सकते हैं तो simply अभी जो मैंने आपको APK दिखाई थी उसका link मैं आपको description में दे दूँगा आप यहाँ से download करेंगे और उसका zip file में देऊँगा तो आपको उसको password से open करना पड़ेगा उसका password मैं आपको दे देता हूँ यहाँ पर 4321 यह यहाँ पर password इसको डालिए extract कीजिए और यहाँ पर install आप अपने device में कर सकते हैं अब दोस्तों बात करें कि अगर आप इसको install करते हैं और आपको वापिस से इसको uninstall करना है तो कैसे कर सकते हैं तो simply इसमें settings में आप जाईए apps में जाईए app management में जाईए और यहाँ पर नीचे scroll करके wallpaper section को ढूण लीजिए wallpaper का जो APK है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा अगर आपको देखने के लिए नहीं मिलता तो simply यहाँ पर आप three dot पर click करके show systems कर दीजे तो भी देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पर wall paper पर click किजिए उपर three dot पर click किजिए and install updates कर दीजिए अब यहाँ पर जो आपका default APK था जो आपको इस APK के install करने के पहले था वो ही आपको वापिस से देखने के लिए मिल जाएगा तो ऐसे आप इसको यहाँ पर install भी कर सकते हैं तो guys इसको install करके आप चेक कीजिए अपने device में we are properly work कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है आप मुझे नीचे comment box में comment करके जरूर से बताईएगा तो